अगर जो अधिकार मिलता है वहाँ उस तक पानी के व्यवस्था, उसके रहने के लिए व्यवस्था, शिक्षा के व्यवस्था, स्वास्थ्य के व्यवस्था अगर हो जाए तो ये हमारा उग्रवाद के स्थिति कहाँ से पनपेगा, काहे होगा, क्यों करेगा, किस लिए उठाएगा? एक कदम उठाने से क्या फायदा होगा? और अभी जो है से हम लोगों को मैया सम्मान योजना के तहत चॉकलेट चुसा करके अभी हमको ये तो नहीं लगता है कि चॉकलेट एकदम विपंग विकलांग बनाना चाहते हैं कि अब खेती भी ना करे, सारा जो है सरकार का कानून अगर बनता है और उस लोगों तक नहीं मिलता है तो खामोखा जो है से अभी उग्रवादी कहाँ से ख़त्म होगा? जब तक उसका अधिकार नहीं मिलेगा तब ये तो कानून बना और कानून के तहत हमारा जो सरकार के लोग जो पदाधिकारी हैं वो तो अगर काम कर देते तो ये उग्रवाद जो है क्यों बनेगा, काहे बनेगा? विकास योजना बनना चाहिए, रोड बने, हम रोड का बाधक नहीं है, विकास का बाधक नहीं है, लेकिन विनाश करके बाधक नहीं, कतई हम लोग बर्दाश्त नहीं है। अगर गरमजरुआ जमीन भी होगा तो उसके उस जगह से विस्थापन नीति के तहत, पुनर्वास की नीति के तहत उस जगह की या वो लोगों को मुआवजा।
देख रहे हैं maa Ambe news. अभी हमारे साथ है अशोक दा, जो Chatra के संभावित प्रत्याशियों में से एक हैं। आने वाला चुनाव सालों में अंत में चुनाव होना है। आपको बता दें कि दुर्गा पूजा छठ के बाद ही चुनाव होने वाला है Chatra पूरे Jharkhand में। उसी को लेकर आज अशोक जी से मिलाएंगे और जानने की कोशिश करेंगे। स्वा- स्वागत है अशोक जी, कैसे हैं?
अ, सबसे पहले हमारे चैनल के साथी और जो देखने वाले दर्शक को हमारे तरफ से जोहार। उम्मीदवार हैं Chatra विधानसभा से, और अभी हम, अ, जो यहाँ वर्तमान में जिस तरह से जो माहौल देख रहे हैं, Chatra Jharkhand अलग होने के बावजूद भी हमारे जो Jharkhand का स्थिति है, अट्ठासी वर्ष के दौरान जो है सो Jharkhand का आज़ादी मिला, अलग हुआ, और अलग होने के बाद भी आज भी जिस तरह से जो बिहार से चलता था आज भी हमारे इस तरह से हो रहा है। यहाँ के स्थानीय नियो-, स्थानीय नीति, नियोजन नीति, विस्थापन नीति और जल जंगल जमीन के लिए अभी आज तक कोई हमारे अधिकार के लिए माने बढ़िया कोई कदम नहीं उठाया गया।
एक चीज़ जानना चाहेंगे अशोक दा, जिस जिले से आप आते हैं, सबसे पहले इस जिले को आतंकवाद के नाम से जाना जाता था, नक्सली के नाम से जाना जाता था। अब कुछ सालों में कुछ कम हुई है, लेकिन पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुई है। क्या किस तरह से देखते हैं उस ज़िले में आप रहते हैं, किस तरह से उसको ख़त्म किया जाए पूरी तरह से, क्या सोच होगी आपकी इसके बारे में सबसे पहले?
सबसे पहले रविदास जोहार। और हम ये जिस तरह से जो कानून सरकार अगर भारत सरकार बनाती है और उसके बावजूद भी काफ़ी आंदोलनों के बाद, जब आंदोलन हो रहा था जल जंगल और ज़मीन के लेकर के, Jharkhand राज्य अलग के लेकर के, उस समय आज़ाद Jharkhand राज्य भी अलग हुआ, जल जंगल ज़मीन के लिए भी 2006 में कानून बना, लेकिन कानून अगर बनता है और उस लोगों तक नहीं मिलता है तो खामोखा जो है से अभी उग्रवादी कहाँ से ख़त्म होगा? जब तक उसका अधिकार नहीं मिलेगा तब ये तो कानून बना और कानून के तहत हमारा जो सरकार के लोग जो पदाधिकारी हैं वो तो अगर काम कर देते तो ये उग्रवाद जो है क्यों बनेगा, काहे बनेगा, किस लिए बनेगा?
अगर जो अधिकार मिलता है वहाँ उस तक पानी के व्यवस्था, उसके रहने के लिए व्यवस्था, शिक्षा के व्यवस्था, स्वास्थ्य के व्यवस्था अगर हो जाए तो ये हमारा उग्रवाद के स्थिति कहाँ से पनपेगा, काहे होगा, क्यों करेगा, किस लिए उठाएगा?
शिक्षा की व्यवस्था।
एक कदम उठाने से क्या फायदा होगी? तो हम कहते हैं कि अगर हमारा Jharkhand के राज्य अलग हुआ है, यहाँ स्थानीय नीति, नियोजन नीति, विस्थापन नीति, अभी जो देख रहे हैं कि Chatra से होते हुए दो सड़क गुजर रही है, एक तीसरा रेलवे लाइन का भी जा रहा है, जिसमें भारतमाला भी है, बाईपास रोड भी है और उसके साथ साथ रेलवे लाइन है।
हम्म। हम्म।
वो हमको कहते हैं कि अगर उस जगह पहले से उस जगह पर रहते आ रहे हैं, खेती बाड़ी करते आ रहे हैं, वहाँ घर में बाल बच्चा रहते आ रहे, अभी 2014 तक आप देखिएगा कि गरमाजरुआ ज़मीन का टैक्स ए, क्या बोलते हैं, मालगुजारी दिया गया, देने के बाद भी अभी 2014 के बाद Jharkhand सरकार, उस समय रघुवर सरकार थे और उसी समय पूरे जो से भूमि लैंड बैंक बना दिया और उसी समय से रसीद काटना बंद कर दिया, जो कि अभी भी इस तरह से माहौल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम कहते हैं कि विकास योजना बनना चाहिए, रोड बने, हम रोड का बाधक नहीं है, विकास का बाधक नहीं है, लेकिन विनाश करके बाधक नहीं, कतई हम लोग बर्दाश्त नहीं है। अगर गरमजरुआ जमीन भी होगा तो उसके उस जगह से विस्थापन नीति के तहत, पुनर्वास की नीति के तहत उस जगह की या वो लोगों को मुआवजा मिले, जमीन मिले, तो हमको लगता है कि ये कानून बनना चाहिए।
जमीन मिले। जी, बहुत बड़ी बात कही अशोक भैया आपने, और ये सच में सरकार को इसके बारे में सोचना चाहिए। लेकिन एक अभी आपके जो मुख्यमंत्री हैं, जिस तरह चुनाव आने वाला है, उससे पहले ठीक एक बड़ा दाव खेला है, मैया सम्मान योजना, एक एक हज़ार महिलाओं को और 18 साल की बच्चियों से स्टार्ट कर दिया है, वृद्धा पेंशन स्टार्ट कर दिया है, सारा बिजली फ्री कर दिया Jharkhand का, दो सौ यूनिट फ्री हो गया है। तो कैसे देखते हैं इस तरह से, किस तरह से चुनौती है आप लोगों को, इसके बारे में बताएं।
देखिए, सबसे पहले ये बोलना चाहते हैं कि अगर उस परिवार में जो हम लोगों को चॉकलेट चुसाने का काम कर रहा है, उस परिवार में एक विधायक का तीन, शायद हम तीन लाख शायद मिलता है पेमेंट, क्या मिलता है वो हम बिल्कुल समथिंग होगा।
हम्म, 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 समथिंग, हाँ, हाँ, हाँ।
अगर वो तीन परिवार का एक ही घर का अगर है तो उसके अंदर में कितना पैसा जाता होगा।
हम्म, हम्म,
और अभी जो है से हम लोगों को मैया सम्मान योजना के तहत चॉकलेट चुसा करके अभी हमको ये तो नहीं लगता है कि चॉकलेट में क्या बोलते हैं कि उन लोगों को क्या वो क्या बोलते हैं कि एकदम विपंग विकलांग बनाना चाहते हैं कि अब खेती भी ना करे, सारा जो है सरकार पर निर्भर रहे।
हम्म,
तो हम तो कहते हैं कि अभी देखिएगा कि खास करके ये जो Chatra विधानसभा है या Chatra जिला की देखें तो अस्सी प्रतिशत जो है जो जल जंग, जंगल में है, इसका अबुआ आवास, पीएम आवास आया है, लेकिन उस जगह पर उसका रसीद का पर्चा नहीं है। इसके चलते बहुत सा जो है अबुआ आवास या पीएम आवास वापस चला जा रहा है। उस जगह पर नहीं सरकार के सुविधा मिल पा रहा, वहाँ के पानी की व्यवस्था नहीं हो पा रहा, वहाँ के रोड की स्थिति नहीं है। तो ये जो सरकार ये चॉकलेट चुसाने का काम कर रहे, इसके लिए तो हम लोग भाई हम लोग वोट तो नहीं दिए थे।
सही बात है। अशोक भैया ने बहुत बड़ी बात कही है। अब अशोक भैया अंत में मेरा ये सवाल रहेगा, आप प्रत्याशी के रूप में आ रहे हैं, Chatra में आ रहे हैं, Chatra विधानसभा में आ रहे हैं, बहुत बड़ी चुनौती है यहाँ पे। कहीं ना कहीं अभी मंत्री जी विधायक हैं जो अभी सत्यानंद भोक्ता, अब उनकी बहू आने वाली है जहाँ तक देखे जाए, उससे किस तरह से किन मुद्दों के साथ आप Chatra में आएंगे, क्या मुद्दा रहेगा कि, कि Chatra में सबसे बड़ी मुद्दा क्या है जो अभी तक नहीं हुआ, क्या कौन से मुद्दों के साथ आप आइएगा?
तो सबसे पहले अभी हम लोग चाहेंगे कि जिस तरह से हम लोग मंत्री, हम ही लोग वोट दे करके उनको विधायक बने और विधायक बनने के बाद मंत्रालय भी बना, जो कि अभी क्या किए है कि वो एक अपना समाज से ये चुनाव लड़ने के लिए वो क्या किए हैं कि अपना समाज को छोड़ करके ये दूसरे समाज से ला करके बहू को लाए हैं और यहाँ चुनाव लड़ाना चाह रहे हैं।
मंत्री जी, जी।
अभी हमको कहना है कि अगर मंत्री जी यहाँ कोई विकास नहीं किए हैं तो उनका पुतोह जो है, जो आज कीचड़ में धान रोपी नहीं है, आज ठंडा में सही नहीं है या बरसात हुआ नहीं है उनके साथ, धूप सही नहीं है, ये क्या विकास कर देंगे?
हम्म हाँ हम्म हम्म
हम तो नहीं लगता है कि अभी विकास कर पाएंगे।
जी।
इसके लेकर के जो अभी हम लोग को टाइगर jairammahto जी हैं, जो JLKM party बनाए हैं, वो हम लोग काफ़ी जो इसको कुछ नहीं है, कुछ ना होते हुए भी वो ये Jharkhand के लिए, यहाँ के बचाने के लिए, यहाँ युवाओं के लिए, शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य के लिए आंदोलन कर रहे हैं, जल जंगल और जमीन के आंदोलन कर रहे
आप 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 जब बनिएगा विधायक, आप शायद बनते हैं तो सबसे पहले Chatra के लिए क्या करेंगे?
हैं। Chatra के लिए अभी सबसे पहले अभी जो हम बताए कि हमारे बीच में जो 80% लोग हैं जो जंगल से आधारित हैं, जंगल से जी, जंगल में रह कर के पूर्वजों से और खेती बाड़ी कर रहे हैं, तो उसका जल जंगल और ज़मीन का सबसे पहला प्राथमिकता उनका रहेगा।
हम्म चलिए।
दूसरा है विस्थापन नीति, जो तीन गो जो रोड जा रहा है और रोड में वो जो अगर रोड से विस्थापित हो रहे हैं तो उसका विस्थापन नीति बना करके, पुनर्वास नीति बना करके उन लोगों को मुआवजा मिले और उसके तहत उसको जगह फिर सिलेक्शन किया जाए। तीसरा है शिक्षा। शिक्षा में अभी देखिएगा कि हर एक स्कूल तो खुला है, पर क्या है कि उनका इतना टास्क दे दिया जाता है कि वह स्कूल में बैठते नहीं हैं, बच्चा जाते हैं और एक टीचर रहते हैं। अब बताइए कि वो शिक्षा क्या ग्रहण होगा, वहाँ माहौल बनल रहता है, हल्ला हंगामा होता है, वो उसको शिक्षा से खिलवाड़ हो रहा है।
जी जी जी।
तो हम लोग चाहेंगे कि शिक्षा वहाँ सबसे पहले सुधार हो और जो शिक्षक है शिक्षा के लिए है तो शिक्षा के लिए ही रहें, और बाकी जो अन्य सरकार का योजना है, जो कार्य करना है वो सरकार अपना डिप्यूट करे, उसको जगह मिले और उनको भी जगह मिले और शिक्षा का वहाँ बहाल हो। स्वास्थ्य में है, आप देखिएगा कि बहुत सा ऐसा सुदूरवर्ती क्षेत्र है जो कि कोई सुविधा नहीं है, उस जगह पे सुविधा किया जाए जो उसका उसको माने सुरक्षा मिल पाए। आप हम एक जंगल क्षेत्र में घूमते हुए हमको एक गए थे हंटरगंज के ही मानामात है, मानामात है, घरदरी है, कोलुआ है, अरे लगता है सजनी है, और ये लगभग तेरह गांव है जो कि आज तक वहाँ कोई रोड का व्यवस्था नहीं हो पाया, सड़क की व्यवस्था नहीं हो पा रहा है।
हम्म हम्म सड़क की व्यवस्था
वहाँ जो है देखने वाले कोई नहीं है।
देखने वाले कोई नहीं है।
तो उस जगह पर भाई आ, भारत आज़ादी का अठहत्तरवें वर्ष गांठ मना रहे हैं, वो आज भी वहाँ तक सड़क से लोगों को जोड़ा नहीं गया है, जो कि वहाँ से अगर किस, कि, किसी को तबीयत खराब हो जाता है तो आते आते उसको रोड में ही दम दम तोड़ देना पड़ता है।
हम्म चलिए, अभी मैंने मिलाया अशोक जी से और अशोक जी ने बहुत सारी मुद्दाएं रखी Chatra को लेकर और आने वाले समय में जो चुनाव में संभावित प्रत्याशी के रूप में अब देखना ये होगा कि JlkM इन पे कितना भरोसा जताते हैं और इन्हें अपने प्रत्याशी के रूप में Chatra में लाते भी हैं या नहीं। ये अपने पूरे जोर लगा चुके हैं और Chatra के विकास के लिए एक नई गाथा, एक नई कथा लिखने के लिए ये आगे बढ़ चुके हैं। तो कैसा लगा खबर ये ज़रूर बताइएगा। मैं हूँ रवि कुमार और आप देख रहे हैं Maa Ambe News. धन्यवाद।